कपिल सिबल सट्या गया है क्या कॉंग्रेज नेता और समाजवादी पार्टी से राज्यसभा की सदशिय कपिल सिबल ने असम को मयामार का हिस्सा बताते वे अंग्रेजों द्वारा गबजे की बात कही है कस्मीर के बाद असम में भी अलगावाद फिलाने का ये बहुत बड़ा सड्यंत्र है और ये सब भारत के टुकडे करने की मंसा के लिए सद्यों से परियासरत भारत विरोतियों का एक और परियोग है केवल तुष्टी करन की राजनीती के चलते ये लोग मोधी का विरोत करते करते भारत के विरोत में पूरी ताकत से जुट गए है जब इनका नेता ही इटली से आया हो और उस नेता के बेटे में भी देश विरोती टीयने हो उस पार्टी के लोगों से और उम्मीद भी क्या की जा सकती है क्या कॉंग्रेस सहीत समस्त इनके गड़बंदन के साथ ही इस पर माफी मांगेंगे साथ ही अकिलेस यादो भी बताए क्या वे भी इनका समर्थन करते हैं भड़के लोगों ने सरकार से मांग की है ततकाल इने गंभीर धाराओं में गिरपतार किया जाए और देश के विरोध में कड़ी से कड़ी सजाते असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिश्वा सर्मा ने राज्यसवा सांसद कपिल सिब्बल की टिपणी पर एकदम सही पलटवार किया है दरसल सिब्बल ने कहा था कि असम कभी मयामार का हिस्सा था हिमंत बिश्वा सर्मा ने प्लटवार करते वे कहा कि जो लोग असम की इतिहास के बारे में नहीं जानते इने इसके बारे में नहीं बोलना चाहिए CM ने कहा कि जिने इतिहास का ज्यान नहीं होता है वो असम को मयामार का हिस्सा बताते हैं सियम ने कहा कि असम कभी भी मयामार का हिस्सा नहीं था, कुछ समय के लिए जड़पे हुई थी, मैंने ऐसा कोई डाटा नहीं देखा है जिसमें कहा गया हूँ कि असम मयामार का हिस्सा था, मुख्या मंतरी ने कहा कि कपिल सिपल को इसके बारे में जानकारी नहीं है, इसलिए उन्हें नहीं बोलना चाहिए 5 दिसंबर को नागरीकता दीनियम 1955 की धारा 6A की वेदता को चुनोती देने वाली कई याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दुरान सिपल ने कहा कि एक संधी के तहर अंग्रेजों को सोफे जाने से पहले असम मूल रूप से मयामार का हिस्सा था सिपल ने ये टिपणी तब की जब वैपूरे इतिहास में जनसिंक्या आंदुलनों का पता लगाने की जटिलता के बारे में बता रहे थे जिसमें मयामार का हिस्सा बनने से लेकर ब्रीटिस सासन के तहत इसके बाद के सासन और विभाजन की बाद पूर्वी बंगाल के साथ जुडाव तक असम के बारे में इतियासिक तत्य है सिम्बल ने सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दुरान कहा लोगों और आबादी का प्रवासन इतियास में अंतर नहीं थे और इसे मेप नहीं किया जा सकता यदि आप असम की इतियास को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये पता लगाना ए संभव है कि कौन कब आया सिम्बल ने कहा था कि असम मूल रूप से मयामार का हिस्सा था 1824 में जब ब्रीटीसों ने इस छेत्र के कुछ हिस्से पर कबजा कर लिया था तब एक संधी की गई थी जिसके दबारा असम को ब्रीटीसों को सौप दिया गया था क्या कहना है आपका इस पर जय हिंद जय भारत